हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel success in life पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे आपकी पोस्ट जो है टीजीटी सोशल साइंस मेल की, जिसका पोस्ट कोड है उनतालीस बाय इक्कीस। तो इसका जो फाइनल रिजल्ट है वह आखिर कब तक आ जाएगा, जो आपकी मेरिट लिस्ट है वह कब तक बता दी जाएगी, जो आपकी वेटिंग लिस्ट है वह आपकी कब तक बता दी जाएगी, तो उसके बारे में आज बात करने वाले हैं। तो वीडियो ध्यान से देखना। आप देख सकते हैं कि ये नोटिस जो है दो फरवरी का है, जो कि सेकंड रिकॉल नोटिस का है, साफ-साफ लिखा हुआ है। तो सेकंड रिकॉल नोटिस है जो तीन फरवरी से लेकर सात फरवरी तक जो है दोबारा से टाइम दिया गया है। यहाँ पर जो भी कैंडिडेट्स जो हैं सफल हुए हैं और उनके किसी डॉक्यूमेंट्स में जो है कमी है, तो उन सभी कैंडिडेट्स को जो है यहाँ पर दोबारा से मौका दिया गया है कि वह अपने डॉक्यूमेंट्स जो है अपलोड कर दें। तो अब बात होती है कि सात फरवरी के बाद भी आज बाईस फरवरी हो चुकी है और पंद्रह दिन बीत चुके हैं, लेकिन अभी तक आपका जो फाइनल रिजल्ट है वह अभी तक नहीं निकला है। तो दोस्तों, अभी मैं आपको बता दूं कि फाइनल रिजल्ट आने में अभी करीब करीब और 10 से 15 दिन का समय लगने वाला है। 15 दिन तो आप मान के चलिए कि 10 से 15 दिन का समय जो है आपका लगेगा ही लगेगा। तो हम इस प्रकार कह सकते हैं कि जो आपका एक्सपेक्टेड टाइम पीरियड है कि आपके फाइनल रिजल्ट के आने का, वह आपका 10 मार्च के आसपास, यानी कि 10 मार्च को है आपका थर्सडे और 11 मार्च को आपका फ्राइडे। तो फ्राइडे तक उम्मीद की जा सकती है कि आपका जो रिजल्ट है वह आ सकता है। और यदि फ्राइडे नहीं आता है तो फ्राइडे के बाद में जो मंडे आएगा, यानी कि 11 के बाद में 12 13 को छोड़ के 14 तारीख को मंडे है, ठीक है। 14 तारीख के आपके 99% चांस है कि आपका जो टीजीटी सोशल साइंस मेल का उनतालीस बटे इक्कीस जो पोस्ट कोड है उसका जो फाइनल रिजल्ट है वह आ सकता है। यदि आप लोग चाहते हैं कि इस पर जो है फाइनल कट ऑफ के बारे में भी एक वीडियो बनाई जाए तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, हम आपके लिए एक कट ऑफ की वीडियो और अलग से लेकर आएंगे। तो इसी के साथ फिर मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में। धन्यवाद।